एक बार एक अमीर व्यापारी एक बौध विक्षों के पास आता है और कहता है भनते पिछले कुछ समय से मैंने अनभो किया है कि मेरे अंदर चिंता, क्रोध, लालज और घमंड जैसे मानवी कुभीचार बढ़ते जा रही है इस चिंता, क्रोध, लालज और घमंड की बज़े से मैं अपने व्यापार में भी लगतार सफल होता जा रहा हूँ और मेरे परतिदुंदी लगतार मेरे से आगे निकल रहे हैं और ये बात मुझे और भी गहरे चिंता की और घसीटे जा रही है मैंने बहुत प्रयास किया लेकिन मैं चिंता, क्रोध, घमंड और लालच करने की अपनी आदतों को छोड़ नहीं पा रहा हूँ क्रपया मुझे कोई ऐसा समधान बताएं जिससे मैं अपनी इन बुरी आदतों से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकूँ बहुत भिक्षो ने उस अमीर व्यापारी की बात पुरी ध्यान से सुनी और फिर कहा उससे पहले कि मैं तुम्हें तुम्हारी समस्या का समाधान बताऊं, मैं तुम्हें एक कहानी सुनाना चाहता हूँ ध्यान से सुनना एक समराट के पास चार खोड़े थे, वो चारो खोड़े कद काठी से बहुती मजबूत और देखने में बहुती सुन्दर थे इसलिए समराट उन चारो खोड़ों से बहुती प्रेम करता था लेकिन समराट की समस्या ये थी कि वो चारो होई घोडे बहुती उद्धंड थे वो किसी भी प्रकार से घुर सवारी के लिए प्रसिक्षित नहीं थे समराट उन घोडों को प्रसिक्षित करवाना चाहता था ताकि उनके सुंदरता में चार चान लग जाएं लेकिन समराट अपता का सफल रहा था क्योंकि जो भी प्रसिक्षक उनकी पीट पर बैठता वो उसे पीट से गिरा कर अपने पैरों से बुरी तरह घायल कर देते और क्योंकि वो समराट के प्रिय घोडे थे इसलिए समराट का सक्त आदेश था कि कोई भी प्रिसिक्षक उन घोड़ों को मार पीट कर प्रिसिक्षित नहीं करेगा इसलिए अब तक सभी प्रिसिक्षक का सफल रहे थे अब समराट ने अपने पुरे राज्य में ये घोशना करबा दी कि जो भी वेक्ति इन घोडों को बिना मारे पीटे इन्हें पूरी तरह से घुड सवारी के लिए परसिक्षित कर देगा उसे 10 लाग सोने के सिक्के दिये जाएंगे घोशना के कुछी दिनों बाद समराट के दरबार में एक युवा किसाना आता है और समराट से कहता है मैं आपके इन चारो घोडों को बिना कोई सारीरिक नुकसान पहुँचाए पूरी तरह से परसिक्षित कर सकता हूँ लेकिन इसके लिए मेरी कुछ सरते हैं समराट ने कहा क्या सरते हैं तुम्हारी किसान ने कहा मुझे इन घोडों को परसिक्षित करने के लिए एक वर्स का समय चाहिए और साथ ही इन घोडों की देख रेक वा खिलाने पिलाने की सारी जम्मेदारी मुझे दे दी जाए और मेरे रहने की बिवस्था भी इन घोडों के साथ ही कर दी जाए समराट ने कहा ठीक है तुम्हारी सारी सरते माननी होंगी तुम कल से इन घोड़ों को परसिक्षित कर सकते हो अगले दिन सुबह होते ही वह किसान उन चारो घोड़ों को एक बड़े से बाड़े में ले जाकर खुला छोड़ देता है और खुद बाड़े के चारो तरफ दोड़ना सुरू कर देता है थोड़ी देर तक दोड़ भाग करने के बाद वह उन घोड़ों को अपने हाथों से चारा खिलाता है पानी पिलाता है और खुद भी भोजन करके उसी बाड़े में लेड जाता है घोड़े अब भी उसी बाड रस्टी से बांद देता है और खुद भी उन्हीं के पास सो जाता है सुबह होते ही वह किसान फिर उन घोड़ों को बाड़े में ले जाकर खुल्ला छोड़ देता है और खुद बाड़े के चारो तरफ दोड़ने लगता है घोड़े भी इदर उधर भागने लगते हैं क्यूंकि जब से ये किसान आया था घोड़े खुद को आजाद महसूस करनी लगे थे अब वे चारो ही घोड़े किसान को पसंद भी करनी लगे थे ऐसे ही करते करते लगभक 6 महिने का समय बीत गया एक दिन समराट घोड़ों का प्रसिक्षन देखने आये उन्होंने देखा कि किसान बाड़े में आगे आगे दोड़ रहा है और वो चारो घोड़े उसके पीछे पीछे दोड़ रहे है समराट को उस किसान का प्रसिक्षन पसंद आया और वो वहां से चले गए जब एक बरस का समय पूरा हो गया तो समराट के पास संदेशा भेजा गया कि घोड़े पूरी तरह से प्रसिक्षित हो चुके है समराट बड़े ही उत्साह के साथ उन घोड़ों को देखने आये समराट के आते ही किसान ने एक एक कर सभी घोड़ों के उपर बैठ कर उनकी लगाम पकड़ कर सभारी करके समराट को दिखाई सभी घोड़े बिना किसी उत्दंड़ता के पूरे अनुसासन के साथ किसान को अपनी पीट पर बैठा कर तेज गती से भाग रही थे यह देखकर समराट के आश्चरे का ठीकाना ना रहा उसने किसान से पूछा यह चमतकार तुमने कैसे किया किसान ने कहा पहले मैं इनको आजादी देकर इनके साथ रहकर इनका दोस्त बन गया मैं हर रोज बाड़े के चारो तरफ अकेला दोड़ता था मुझे दोड़ता देखकर यह भी मेरे पीछे पीछे दोड़ने लगे फिर मैं इनकी पीट पर काठी रखने लगा सुरू में तो यह काठी को गिरा देते थे लेकिन धीरे धीरे यह काठी को पीट पर रखकर दोड़ने लगे फिर मैंने इनकी पीट पर बैठना सुरू कर दिया जब ये खड़े रहते थे सिर्फ कुछ देर के लिए बैठता था और फिर उतर जाता था जब ये घोड़े मुझे अपनी पीट पर बैठाने के आदी हो गए तो मैंने इनकी पीट पर बैठ कर इन्हें दोड़ाना सुरू कर दिया और धीरे धीरे ये इनकी आदद बन गई और अब नतीजा आपके सामने है यह सब सुनकर समराट बहुत परसंद हुआ उसने उस किसान को दस लाग सोने के सिक्के तो दिये ही लेकिन साथ ही उन घोड़ों की देखभाल के लिए उसे अपने हां नोकड़ी पर भी रख लिया कहानी खत्म करने के बाद बौद भिक्षू ने उस अमीर व्यपारी से कहा इंसान के अंदर भी ये चार प्रकार के उद्दंड घोड़े पाए जाते हैं जिनका नाम है चिंता, क्रोध, घमंड और लालच और इस कहानी में जो प्रसिक्षक है वो है हमारी बुद्धी, यानि हम खुद तुम्हें अपनी बुद्धी के प्रयोक से अपने मन के इन चारो उद्दंड घोड़ों को लगातार प्रसिक्षित करते रहना चाहिए ताकि ये तुम्हारे काबू में रह सके लेकिन इसके लिए तुम्हें पहले इनसे दोस्ती करनी पड़ेगी यानि कि इन चारो की कारे प्रनाली को समझ कर इन पर लगाम लगाना होगा और ये धीरे धीरे ही संभव होगा तुम अचानक से इन्हें अपनी बस में नहीं कर सकते जैसे की पहला उद्धंड घोडा चिंता चिंता करने से समस्या और उलचती है जबकि चिंतन करने से उसका समधान निकलता है ये बात अपनी बुद्धी के द्वारा तुम्हें अपनी उद्धंड मन को समझाने का प्रयास करना चाहिए तुम्हें अपनी सकरात्मक सोच के साथ चिंता करने में नहीं बलकि समस्या का समाधान खोजने में अपना समय लगाना चाहिए दूसरा उद्दंड घोड़ा, क्रोध क्रोध करने से किसी दूसरे का नुकसान हो या ना हो लेकिन स्वयम का नुकसान जरूर होता है पर कुछ जगों पर क्रोध करना भी जरूरी होता है जैसे जब कोई बे बज़े ही हमें नुकसान पहुचा रहा हो या फिर किसी कमजोर या बे सहारा को अकारण ही डरा धमका या मार पीर रहा हो लेकिन कब, कहां और कितना क्रोध करना है कब करना है, कब इसे नियंतित रखना है और कैसे नियंतित रखना है यही सारी बातें अपनी बुद्धी से धीरे धीरे इस क्रोध नामक बेलगाम भोडे को सिखानी चाहिए तीसरी चीज, घमंड घमंड और आत्म विश्वास के बीच एक बहुती पतलिसी लकीर होती है इसे सिर्फ मैं ही कर सकता हूँ ये घमंड है इसे मैं भी कर सकता हूँ ये आत्म विश्वास है तो घमंड और आत्म विश्वास के इस अंतर को अपनी बुद्धी के द्वारा अपनी मन को समझाना चाहिए और अगर किसी को अपने धन, ताकत और सुन्दर्ता का घमंड है तो उसे अपनी बुद्धी के द्वारा अपने घमंड नामा घोड़े को ये समझाना चाहिए कि मुझसे पहले बहुत से लोग हुए जो मुझसे भी कई गुना जाद सुन्दर, बुद्धी मान, ताकतवर और धनवान थे लेकिन आज वो सभी मिट्टी में मिल चुके हैं ये सब इस्थाई नहीं है, ये सब हमेशा नहीं रहने बाला इस बात को अपनी बुद्धी के द्वारा हमें अपने घमंड के घोड़े को समझाना चाहिए और चौथा कुबिचार, लालच लालच ज्ञान कहो तो अच्छा है, लेकिन अगर लालच अग्यानता कहो तो बुरा है यही फर्क अपने इस शोथे घोड़े को यानी लालच को अपनी बुद्धी के द्वारा समझाना चाहिए अंत्यमे बुधुख्षू ने व्यापारी से कहा मेरी इन सारी बातों का अर्थ केबल इतना है कि अगर तुम अपने अंदर की बुराईयों को खत्म करना चाहते हो तो तुम उन्हें समझ कर धीरे धीरे अपनी बुद्धी के द्वारा उनसे छुटकारा पा सकते हो इसके बाद बौद विक्चू ने अपने आखे बंद कर ली और वह अमीर ब्यापारी उनको प्रणाम कर वहां से चला गया